नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा है, उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver MCX का चार्ट। दोस्तों, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने जिस तरीके का एक स्टार्टिंग सिनेरियो देखा चार्ट पर, उसमें इसने उसी सेलिंग को कंटिन्यू करके रखा जो उससे पहले वाले दिन इसने पूरे दिन कंटिन्यू करके रखा। यहाँ पर मार्केट में एक सेलिंग आई जिसमें प्राइसेस काफ़ी नीचे तक गए, 68,800 के नीचे भी मार्केट गया और वहाँ से एक सपोर्ट मिलना शुरू हुआ, प्राइसेस ऊपर आए। यहाँ थोड़ा सा और इसे स्ट्रेंथ मिलनी शुरू हुई, प्राइसेस और ऊपर 69,691 के आसपास का इसका एक हाई लगा। वहाँ से मार्केट में करेक्शन जब इवनिंग सेशन स्टार्ट हुआ और प्राइसेस ने एक फ्रेश लो लगाया इंट्राडे का, sixty eight thousand four hundred को भी ब्रेक किया। वहाँ से मार्केट ने थोड़ी सी रिकवरी के साथ एक कंसोलिडेशन फेज को कंटिन्यू किया। लास्ट ट्रेडिंग प्राइस इसका रहा 68,710। दोस्तों, यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मार्केट की एक्सपायरी ज़्यादा दूर नहीं है, तो अब बहुत ही कम ट्रेडिंग डे बचे हैं इस कॉन्ट्रैक्ट में कि मार्केट किस तरफ मूव करेगा किस तरफ नहीं नहीं। और उसमें एक चीज़ रह सकती है कि मार्केट एक ही एक ही ट्रेंड को कंटिन्यू करे जब तक इसमें ट्रेडिंग कंटिन्यू चल रही है। ये इस तरीके से रह सकता है कि मार्केट में अगर अप ट्रेंड बनता है तो एक दो तीन दिन मार्केट कंटिन्यूसली बढ़ता रहे, या फिर इस तरीके से भी हो सकता है कि मार्केट में गिरावट जो है वो कंटिन्यू रहे। तो किस तरीके का रहेगा वो ट्रेंड में हमें बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा अपने आप को, अपने ट्रेड्स को। तो कोई भी पोजीशन आप अपनी इस तरीके से इसमें ना छोड़ें कि आ, मतलब कि स्टॉप लॉस नहीं लगाया, देख लेंगे कि नया कॉन्ट्रैक्ट है, आ, मतलब अगले कॉन्ट्रैक्ट में स्विच कर जाएंगे। देखिए, दोनों कॉन्ट्रैक्ट, अभी जो कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है और जो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा, इन दोनों में भी अभी आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है कि ये अगर 500 पॉइंट गिरा है तो वो वाला कॉन्ट्रैक्ट 400 पॉइंट गिरा हुआ हो, या फिर वो वाला कॉन्ट्रैक्ट 600 पॉइंट गिरा हुआ हो। तो ज़रूरी नहीं है कि ये 500 गिरा तो वो भी 500 ही गिरा हुआ हो। इस तरीके का एक सिनेरियो आपको देखने को मिल सकता है। ये सिर्फ इसलिए कि आप थोड़ा सा ध्यान से आप ट्रेड करें, स्टॉप लॉस को मेंटेन करके चलें और ख़ास तौर से कि कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी करीब है तो कई सारी चीज़ें आपको अनएक्सपेक्टेड देखने को मिल सकती हैं। थोड़ा सा आगे चलते हैं एक बार पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर जिस तरीके का ट्रेंड देख रहे हैं हम कि मार्केट में एक सेलिंग थी जो कंटिन्यू थी, एक इसने पूरे दिन यहाँ तक उस सेलिंग को कंटिन्यू रखा, फिर नेक्स्ट डे उसे और एक्सटेंड किया, फिर इसे सपोर्ट मिला, प्राइसेस ऊपर गए, वहाँ से फिर एक फ्रेश सेलिंग, मार्केट नीचे, और फिर ये एक साइडवेज ट्रेंड को मार्केट ने कंटिन्यू करा। Sixty eight thousand six hundred seven hundred के आसपास ट्रेडिंग जो है वो चलती रही और मार्केट एंड हो गया। इस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो हमने देखा है इसमें। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर देखिए पाँच मिनट और पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे जो भी हमने देखा, मार्केट ने एक सेलिंग दिखाई थी, थोड़ी रिकवरी आई, फिर से मार्केट उसी सेलिंग को अभी तक होल्ड करके अपने आप को कंटिन्यू कर रहा है। एक घंटे में देखते हैं कि क्या हमें ट्रेंड नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें तो मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड अभी तक कंटिन्यू होती हमें नज़र आ रही थी, प्राइसेस काफ़ी ऊपर, वहाँ से मार्केट में करेक्शन, फिर इस करेक्शन के बाद मार्केट ने थोड़ा सा अभी अपने आप को होल्ड किया हुआ है। ये एक आ, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बेस है इसका 68,000 के जस्ट नीचे। तो ये मार्केट अब आने वाले टाइम में ब्रेक करेगा या नहीं करेगा, यहाँ पर देखिए मार्केट का बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसका ब्रेक करना मार्केट में एक सेलिंग को और ज़्यादा एक्सटेंड करेगा, प्राइसेस जो हैं वो और ज़्यादा नीचे की जाने के लिए अपने आप को सपोर्ट कर सकते हैं। दूसरी चीज़ के मार्केट में जिस तरीके का यहाँ पर अभी सिनेरियो बन रहा है, हो सकता है कि वापस इस सपोर्ट को कंसिडर करें और मार्केट में यहाँ से एक टर्न आने की कोशिश हो। देखिए हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, हमारे सामने सिर्फ एक ही चीज़ है कि हम लेवल्स का ध्यान रखें। लेवल्स अगर ब्रेक हो रहे हैं, स्टॉप लॉस में हो रहे हैं तो एग्जिट कर जाना है, और किसी एक ब्रेकआउट के या ब्रेकडाउन पे मार्केट एंटर कर रहा है तो वहाँ पर हमें अपनी पोजीशन को लेना है। तो इसी तरीके से हम एंटर कर सकते हैं और अपनी पोजीशन को कंटिन्यू कर सकते हैं, बाइंग में या सेलिंग में, वो डिपेंड करता है कि मार्केट की मूवमेंट किस साइड पर है। पर मैं आपसे फिर कह रहा हूँ कि मार्केट में बहुत कम ट्रेडिंग सेशन बचे हैं इस कॉन्ट्रैक्ट के, तो आप बहुत ध्यान से आप ट्रेड को मतलब आगे ट्रेड लें, ख़ास तौर से सिल्वर में। गोल्ड में चार जून की एक्सपायरी है, सिल्वर में पाँच मई की एक्सपायरी अब आ गई है, तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है इस कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी में। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का सिनेरियो अभी हमें नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें तो मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड, प्राइसेस नीचे, और यहाँ से मार्केट में एक सेलिंग और वहाँ से एक अप ट्रेंड कंटिन्यू, एक थोड़ी सी करेक्शन अभी देखने को मिली है। देखते हैं कि मार्केट में देखिए अगर कोई भी बाइंग भी अगर आनी होगी तो मार्केट यहाँ पर थोड़ा सा टाइम ले सकता है कंसोलिडेशन में।
एकदम से बाइंग आती हुई अभी नहीं लग रही है चार्ट को देखते हुए। जिस तरीके से कल ये कैंडल क्रिएट हुई है, ये जो लास्ट कैंडल की, रेड कैंडल की मैं बात कर रहा हूँ, ये कैंडल जिस तरीके से क्रिएट हुई है कि इसने ऊपर हाई दिखाने के बाद एकदम से एक स्ट्रेट डाउन साइड डाउन साइड में जो एक ट्रेंड दिखाया है, तो एक टाइम चाहिए होगा इससे पहले यहाँ थोड़ा सा कंसोलिडेट करने के लिए, फिर धीरे धीरे मार्केट में एक अप ट्रेंड बन सकता है। पर वो बनेगा नहीं बनेगा, मार्केट कंसोलिडेट हो सकता है हो ही ना, हो सकता है ये हो जाए कि मार्केट में सेलिंग आ जाए और फिर हमारा जो यहाँ पर हम जिस सपोर्ट बेस की बात कर रहे हैं वो ब्रेक हो जाए, फिर हम खुद ही सेलिंग में एंटर कर जाएं। ये एक चीज़ है। दूसरी चीज़ ये है कि मार्केट को इस ब्लू लाइन को थोड़ा सा कंसिडर करना है। ये ब्लू लाइन के ब्रेक होने का मतलब रहेगा कि मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड बन गई है। मैंने आपसे कल भी इस चीज़ को बताया था, ये ये एक बेंचमार्क है इसके लिए। ये मान लीजिए ब्लू लाइन है, इसके नीचे जब तक मार्केट है तो नीचे ही रहने के चांसेस हैं। इसे अगर ब्रेक कर दिया तो मार्केट का फिर नीचे आना वापस मुश्किल हो जाएगा और मार्केट ऊपर ही अपने आप को कंटिन्यू कर सकता है। हो सकता है किसी चीज़ का वेट हो मार्केट को कि वो चीज़ अनाउंसमेंट जब होगी तब मार्केट ब्रेक करेगा, या हो सकता है कि इस लाइन को ये ब्रेक ही ना करे और मार्केट वापस से यहाँ पर यहाँ से एक रिवर्सल का मोड बना ले। तो जो भी रहे, हमें इस ट्रेंड लाइन को as a benchmark level consider करके रखना है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार डेली चार्ट्स की तरफ, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें तो मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग बुल रन, उसके बाद कंसोलिडेशन, प्राइसेस थोड़ा सा ऊपर, फिर सेलिंग, फिर प्राइसेस में ये एक स्ट्रेंथ बनती हुई हमें नज़र आई है, जिसमें ये ट्रेंड एक हॉरिजॉन्टल लाइन हम कंसिडर करके चल रहे हैं seventy thousand eight sixty four। मैं आपको इसमें दिखाता हूँ कि इसमें रिजेक्शन कहाँ कहाँ पर आया। एक तो हम इन पॉइंट्स की तो बात कर ही रहे हैं, इससे पहले हम देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, यहाँ पर कोई भी क्लोजिंग, अगर हम सिर्फ इस लाइन को छोड़ दें, कोई भी क्लोजिंग इसके ऊपर मार्केट ने नहीं दी, तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है जो आपको कंसिडर करना चाहिए। अगर आप देखिए, आपकी दो साइड में कहीं पर पोजीशन हो सकती है, बाइंग में होंगे, सेलिंग में होंगे। बाइंग में होंगे तो एक अलग चीज़ है, अगर सेलिंग में है और तो आपको किसी भी सूरत में इस लेवल का स्टॉप लॉस मेंटेन करके ज़रूर चलना चाहिए। ये प्राइस ब्रेक होगा, मार्केट में एक स्ट्रेट अपवर्ड ट्रेंड हमें देखने को मिल सकता है। चांसेस देखिए उसके थोड़े से कम अभी हो चुके हैं, कल जिस तरीके का ट्रेंड रहा कि ये प्राइस ब्रेक होगा या नहीं होगा। फ़िलहाल के लिए ये ब्रेक होना अभी अगले कुछ दिनों में एकदम से इतना ईजी नहीं लग रहा, पर चांसेस अभी भी इसके बने हुए हैं। ठीक है, थोड़ा सा अब वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ अब उन लेवल्स को हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में इंपॉर्टेंट होंगे। देखिए, सबसे पहली चीज़ कि कोई भी मार्केट में इंट्राडे में भी अगर थोड़ी सी भी स्ट्रेंथ बननी हो, बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल नहीं है, फिर भी हम कंसिडर कर सकते हैं sixty nine thousand one hundred eighty। जब तक ये प्राइस ब्रेक नहीं होता यहाँ पर तब तक मार्केट में कोई कंसोलिडेशन, कोई स्ट्रेंथ का बनना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मार्केट ओपन होगा वीकली ओपनिंग और मार्केट इस डाउन साइड को कंटिन्यू कर सकता है अगर 69,180 के ऊपर नहीं आता तो, ठीक है। इस प्राइस के ऊपर बाइंग नहीं करनी है, मैं बाइंग के लिए नहीं कह रहा, पर ये प्राइस हमें थोड़ा सा इस तरीके से कैसे कंसिडर करना है कि अगर हम सेलिंग में हैं और ये प्राइस ब्रेक नहीं हो रहा तो हम सेलिंग को कंटिन्यू कर सकते हैं। दूसरी चीज़ जो नेक्स्ट हम प्राइस जो सबसे इम्पोर्टेंट है जो कंसिडर कर रहे हैं वो प्राइस ये है, ठीक है, 67,900। इस प्राइस के ब्रेक करते ही मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर बिल्डअप हो सकता है। वहाँ पर हमें सिर्फ एक ही चीज़ कंसिडर करनी है कि मार्केट डाउन साइड में जो सेलिंग दिखा रहा है उसमें ये इसके नीचे अपने आप को होल्ड कर पाता है या नहीं कर पाता। इसके नीचे अगर मार्केट अपने आप को होल्ड करता है तो सेलिंग प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा बिल्डअप होना शुरू हो जाएगा और प्राइसेस जो है वो नीचे की तरफ अपने आप को कंटिन्यू करते रहेंगे। तो सिर्फ इसका टच होना देखिए, और जो होल्ड करने का टाइम होगा वो तीन चार घंटे का टाइम पीरियड होना चाहिए। आप इतना तो कर सकते हैं, ये प्राइस ब्रेक हुआ, आपने सेलिंग की एक एंट्री ले, ले ली, उसके बाद आपको ये देखना है कि इसके नीचे मार्केट होल्ड कर रहा है तीन चार घंटे के आसपास, अगर उसने होल्ड कर लिया तो आप अपनी पोजीशन को, को कंटिन्यू कर सकते हैं आगे के लिए। अदरवाइज़ मार्केट में यहाँ पर उस तरीके की सिचुएशन बन जाएगी कि आप स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली मेंटेन करके चलें। इससे जो नेक्स्ट पॉइंट है, जो नेक्स्ट लेवल है, वो यहाँ पर है 69,900, ठीक है। इस प्राइस का ऊपर में ब्रेक होना मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ ले आएगा, बहुत ज़्यादा पॉसिबल रहेगा कि इस प्राइस को भी मार्केट ब्रेक करेगा और जिस प्राइस की हम बात कर रहे थे सेवेंटी एट सिक्सटी फोर, उसके भी ब्रेक होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर दो लेवल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक मार्केट बीच में ट्रेड कर रहा है तब तक उसका एक साइडवेज ट्रेंड कंटिन्यू रह सकता है। Sixty seven nine hundred, sixty nine nine hundred, इन दो हज़ार पॉइंट के बीच की जो रेंज है वो मार्केट को एक साइडवेज ट्रेंड के लिए कंटिन्यू रखेगी। अदरवाइज इसके ऊपर बाइंग है, इसके नीचे सेलिंग है, इस तरीके का एक सिनेरियो बनना शुरू हो जाएगा। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो हमारे लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसके ऊपर जो मैंने बात बताई आपको सेवेंटी एट सिक्स फोर, वो तो एक अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। तो इस तरीके से हम इसमें ट्रेड कर सकते हैं। जब तक मार्केट बीच में साइडवेज ट्रेंड के बने रहने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हैं। और फिर देखते हैं आगे वीकली ओपनिंग कैसी होगी, तब हम एक बार अपडेट करने की कोशिश करेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद।